देखो बच्चों, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। इसमें क्या है, दो तुम्हारे पास सर्कल है, ठीक है, यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है ये पॉइंट बी पर और सी पर, दोनों circles, ठीक। यहाँ से एक लाइन हमने ड्रॉ कर दी ए बी डी, एक ये सेगमेंट है और एक है पी बी क्यू, ये दो लाइन है, ठीक है बच्चों। अब देखो बच्चों, अच्छा ये स्ट्रेट लाइन, थोड़ा मेरा सर्कल वैसा हो गया, स्ट्रेट लाइन होनी थी ए बी डी, क्लियर है। ये बच्चों सर्कल ना दिखने में बहुत ये फिगर कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन बहुत आसान है ये वाला क्वेश्चन। देखो हम कैसे करेंगे इसको। मुझे क्या प्रूव करना है, दैट ए सी पी, मतलब ए सी पी ये वाला एंगल क्यू सी डी इस एंगल के इक्वल है। तो देखो सबसे पहले मैं इसको एंगल वन दे देती हूँ, ए सी पी को मैंने एंगल वन बोल दिया, ए बी पी को मैंने एंगल टू बोल दिया, ठीक है, सही कर लो। क्यू सी डी को मैंने एंगल थ्री कर लिया और क्यू बी डी को मैंने एंगल फोर कर दिया। हमको क्या प्रूफ करना है, angle one is equal to angle three proof करना है हमें, ठीक है। अब देखो बहुत सिंपल है इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है बच्चों, ये सर्कल है बच्चों तुम्हारे पास, ठीक है। यहाँ पर सपोज करो ये कॉर्ड है ए, ये है पी, ठीक है, यही तो कॉर्ड है ए पी, इस यहाँ पे ज्वाइन है, यहाँ पे ज्वाइन नहीं है, बस नॉर्मल ज्वाइन करूँगी तो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो इसको ऐसे ही समझो। यहाँ पे पॉइंट आ गया बी, इस कॉर्ड पर एक एंगल बना पी बी ए, दूसरा एंगल बना पी सी ए, तो दोनों एंगल सेम होगा। क्यों होगा सेम बच्चों? क्योंकि ये दोनों एक ही सेगमेंट में लाई करते हैं, क्लियर है। इसी तरीके से इस तरफ आओ, इस सर्कल में जो क्यू डी तुम्हारे पास कॉर्ड है, है ना, उसके ऊपर एक एंगल फोर है, एक एंगल थ्री है, ये दोनों भी सेम होंगे। रीजन वही होगा क्या, क्योंकि ये एंगल सेम सेगमेंट में लाई करते हैं। अब तो आसान है, बस यहीं से तुम्हारा इसका हो जाएगा पूरा, ठीक है। मैं क्या कह सकती हूँ, angle one is equal to angle two, ये एंगल इस एंगल के इक्वल है। दूसरी बात, एंगल थ्री एंगल फोर के इक्वल है। ऐसा क्यों है बच्चों, अभी हमने क्या देखा, क्योंकि ये क्या है बच्चों, angles in the same segment है ना। इसको तुम अपना मान लो फर्स्ट इक्वेशन, क्लियर है, ठीक है। अब दूसरी बात देखो बच्चों, एंगल टू एंगल फोर इक्वल है। कैसे इक्वल है? क्योंकि they are vertically opposite angle, ठीक है। तो मैं कह सकती हूँ एंगल फोर एंगल टू के इक्वल है because they are vertically opposite angle, ठीक है। इसको तुम मान लो अपनी इक्वेशन टू, क्लियर है, ठीक है। तो मैं यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, फ्रॉम वन एंड टू। बच्चों फिगर जो है ये थोड़ा सा डी को ऊपर बनना था, ठीक है, तो तुम लोग बुक से ही देखकर बनाना, ठीक है, ताकि ए बी डी एक लाइन में आए, ठीक है, बस वैसे समझ लो, लेकिन ए बी डी एक लाइन में ही आएगा, क्लियर है। तो मैं कह सकती हूँ from 1 and 2 what I can conclude is angle 1 is equal to angle 2 is equal to angle 3 is equal to angle 4। यहाँ से ले लो 1 इक्वल टू 3, है ना, from 1 is equal to angle 3, ये क्या हो गया हमारा A C P is equal to angle Q C D. ठीक, सिंपल, आराम से समझ में आया। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.